Manual of Library Economy पुस्तक की सवर्स लिखे गई थी तो correct answer की बात करेंगे तो correct answer आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सन 1903 में लिखे गई थी 1903 में किसके द्वारा लिखे गी थी वो आपको याद रखना है तो 1903 में लिखे गी थी कि Dublin Core क्या है तो correct answer की बात करेंगे तो Dublin Core आपका हो जाएगा Metadata हो जाएगा तो option नमबर आपका correct हो जाएगा इसके लाव याद रखना Dublin Core Metadata 1905 में आए था और यह OCLC के द्वारा लाए गया था OCLC Dublin Core यह आपको चीज़े याद रखनी है इसके अंदर होते हैं इसके अंदर आपकी 15 element होते हैं तो Dublin Core Metadata में कितने element होते हैं 15 element होते हैं यह चोड़ चोड़ चीज़े आपको याद रखनी है question नमबर 3 के बात करें अपूपा system में यू निरूपित करता है अपूपा सिच्टम में यू किसको निरूपित करता है सवाल दे रखा है तो यहाँ पर पुस्तकों को साइक अनुकरम में जमाने के अंदर काम में आता है और सेल्प के अंदर पुस्तकों की विवस्तापन से संबंदीत है और लाइबरे साइंस की किसी फॉर्मुले की बात करें तो आपका लाइबरे साइंस का सेकेंड जो लो है वो आपका अपूपा सिस्टम को से सुची करंड पर रंगानाथान पुस्तक की स्वर्ण लिखी थी सवाल एक सवाल पर अगला सवाल आचुक है प्री नेटल के टालगिंग निमर में से किस समबंदी तो थे वह आपका प्रियंटर के टेलोगींग करते हैं आपका प्री पॉट्हेशन कर देना वह कहला थे प्रेनेटल के टालोगिंग के सकते हैं यानिधी कहलता आपका प्री नीटल क Kitchen गहला तो इसके दिन निकालने 2020 के तो 2020 के दिन होते 366 दिन और 3 holiday को आपको minus करना है तो right answer हो जाएगा 363 दिन 2020 में कितने दिन खुलेगा 2020 में हो 363 दिन खुलेगा अगले सवाल की बात करते हैं अगले सवाल की बात करते हैं रंगानातन की पुस्तक library book selection का प्रतम संस्क्रण का प्रकाशी दुआ वातन सन 1952 में प्रकाशी दुआ दिति संस्क्रण की बात करेंगे तो दिति संस्क्रण वाता 1966 में प्रकाशी दुआ जैकिन एडिशन तो वात है इसका 1966 में प्रता मेडिसेन वाता 1952 में अगले सवाल की बात करते हैं अंगला सवाल देरक है मेशूर पब्लिक लाइबरेरी एक्ट किस वर्स अस्तित्व के अंदर आया तो मेशूर पब्लिक लाइबरेरी एक्ट किस वर्स अस्तित्व में आया तो वो आया था सान 1965 में 1965 में कौन सा अस्तित्व में आया था मेशूर पब्लिक लाइबरेरी एक्ट या करनाटे का पब्लिक अगला सवाल है अंतर राष्ट्री साक्सरता दिवस कब मनाया जाता है इसके लाफ़ शिक्सक दिवस की बात करें तो पांस सितंबर को उस नाम को नाम किया च्ढ़न नाम की सकते हैं या फिर शुड़न नाम की सख्टे है च्ढ़न रहते हैं तो ग्रितिस नेशनल डिबियोग्राफी जो कब शुरुई 2050 में शुरुई थी और दो हजार तीन केंदर क्या होई थी अलॉइन होई ती इसके लाएफ बात करेंगे तो आई अगले सवाल के बात करतें दोस्तों अगला सवाल है राजस्तान की जलवायू संब्धी जानकारी प्राप्ट करने के लिए राजस्तान की जलवायू संब्धी जानकारी प्राप्ट करने के लिए कि सुजना सरोत का प्रियोग करेंगे तो यहां पर करेंगे तो अगले सवाल क बुनिस वर कहां पर हैं वह आपका ओड है स्तीता रहत री अगले सवाल की बात करते हैं अगला सवाल है किसी पुस्तकाले का मुक्राइब कैया होता है तो किसी पुस्त का लेका मुक्राइब होता है जोexplう रीच रखना है और इसके चैनल कोलम की बात करेंगे इस ट्रिंड कोलम 14 होते हैं साइच की बात करेंगे तो हो जाएगा 16 इंटू 13 16 इंटू 13 और 14 हो जाएगे इसके अंदर कोलम यह बात क्या रखना और अगले सवाल के बात करते हैं अगला सवाल देरेका ब्रोड सिस्टम और निम्न में से क्या है जिसे बीएस आपको क्या हो जाएगे एक परगी करन पदती है और यह आयती सन 1978 में आये थी फीड लेकर आये थी और फीड के साथ में कोल लेकर आया था इसको यूनेस को लेकर आये था तो यूनेस को प्लस फीड कब लेकर आये थी 1978 में लेकर आये थी और एक यह वरगी करन पदती है अगले सवाल के बात करेंगे सवरो परतम केनन सब्त का प्रियो किस ने किया सवरो तो अगले सवाल को बात करेंगे तो अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन के बाद में कौन से स्टिक्षिन आएगा क्रेक्ट आंसर की कि बात करेंगे क्रेक्ट आंसर हो जाएगा बाकी कौन-कौन से हैं तो यहां पे correct answer हो जाएगा वो हो जाएगा आपका controlling हो जाएगा तो option number a correct हो जाएगा तो henry fail के 500 है वो आपको याद रखने है planning, organization, direction, coordination और controlling ये आपको इस तरह से याद रखने है पांस तत्वा henry fail के वो आपको याद रखने है अगले सवाल के और बढ़ते अगला सवाल है call number में सामिल होते हैं कोन-कौन से तत्वा सामिल होते हैं call number में class number सामिल होगा collection number सामिल होगा गुक नंबर सामिल तो option number D Correct हो जाएगा तो इस question का right answer हो जाएगा और अस पllesas नंबर होज़ाएगा option number D yeah इस current science magazine के आवरती क्या है current science magazine के आवरती के बात करेंगे दोस्तों वोो जाएगे आपकी 14 दिन 14 दिन आपकी किस के आवरती है current science magazine क्या वरती है कब शुरूई थी ये पत्री का शुरूई थी 1932 में शुरूई थी और ये primary periodical है और primary periodical है और ये Indian science academy के दोरा किलकता की द्वारा पारती है संक्या की संस्तान कोलकता के द्वारा गया च τη के अगले सवाल कै यह अगला सवाल पॉघ यहां की सवाल तो आदियो तो यह कि सक्षेट्वां में के अंदर रिए RDA श्तित्वव के अंदर आया था यह WCR2 को प्रतिस्तापित करने के लिए बनाए गया था और इसके अंदर The Section होते हैं तो RDA 2010 The Section और WCR2 को प्रतिस्तापित करने के लिए और यह एक तरह से Cataloging Standard है यहांनि Cataloging के लिए काम में लिया जाता है अगली बात करते हैं dictionary के दूसरे नाम कौन-कौन से हैं तो option में lexicon दे रखा है lexicon दे रखा है glossary दे रखा है vocabulary दे रखा है तो correct answer option number D हो जाएगा यह जो इंपोर्टन ती नाम होते हैं वो जाएगा glossary, vocabulary और lexicon चलिए अगले सवाल की बढ़ते question number 27 और question number 27 ते रखा है आदूनिक सुची करण का जने किसे माना जाता है तो आदूनिक सुची करण का जना को हो जाएगा आपका में यह कटर हो जाएगा से कटर को क्यों माना जाता है कि 1906 में क्या दिया था इन्होंने इन्होंने rules for dictionary लोग नाम पुस्तक लिए इसके लावा याद रखना सुची करण के बागी कोड याद रखना अठार सो इक्सिनरी के ता लोग लेगी यह आपको याद रखना है चलिक लिए सवाल के बढ़ते question number 28 को बढ़ते question number 20 पुस्तकाले के दिनों में पुस्तकाले का समय बात करेंगे तो आपको जगन नियो कन्वेंशन हो जाएगा चलिए सवाल के और बढ़ते question number 39 की पुस्तकाले के दिनों में पुस्तकाले का समय बढ़ा देना पुस्तकाले विग्यान का कौन सा सुतर नहीं तारता है पुस्तकाले विग्यान का कौन सा सुतर नहीं तारता है पुस्तकाले विग्यान का कौन सा सुतर नहीं तारता है पुस्तकाले विग्यान का कौन सा सुतर नहीं तारता है पुस्तका बात करेंगे मैं नीमन में से पुस्त काले किस लेटिम सब्से मिलकर बना तो आपका राइट अंसर हो जाएगा लाइबर से तो आपको क्या करना है इसका उसका वाले टेस्ट का लिंक में डिस्क्रिप्षिन में दे दूँगा ताकि आपको क्या मिलेगा कल वाले टेस्ट को आप दे पाओगे तो आप उसको कुछ पॉर्मेट के अंदर देपाओ तो आज का टेस्ट किसा लगा करने करके बता सकते हो इसके अलाव हमारी क्लास यह टेस्ट लाइव भी होता है यह अपना 49 पे होता है फिक्स तो 49 पे सब लोग इसको जोइन कर लेना कल से